Hello everyone, I hope you're having a BEA beautiful day. This is Gautam with Azhar Ali from the More You Know channel. तो आइए शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे Bitcoin के बारे में। Bitcoin क्या है और डिजिटल करेंसी भी क्या है और इसका फ्यूचर क्या है हमारे देश में। तो रिसेंट टाइम्स में पूरा दुनिया cryptocurrency की माया में अपने आप को मोहने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ये एक नींव है जिसमें बहुत सारी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ को खड़ा करने की कोशिश हो रही है। आखिर ये तो बात हो गई, पर आखिर हमारे देश में इसके लिए श्योरिटी क्यों नहीं है? तो हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो रिसेंट टाइम्स में शायद cryptocurrency से बड़ा टॉपिक कोई भी नहीं है, इवन दो हमारे देश में इसको लेके श्योरिटी ना हो। दुनिया भर के छोटे से छोटे और बड़े से बड़े इन्वेस्टर इसमें अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं और नए नए बिजनेस की सोच रहे हैं रिगार्डिंग cryptocurrency. और रिसेंट टाइम्स में Bitcoin का प्राइस एक हाई $54,000 हो गया है। अगर आप उसको सूखा सूखा इंडियन करेंसी में करें तो 40 लाख रुपीस पर कॉइन। और ये इसलिए क्योंकि टेस्ला के ओनर Elon Musk, जिसको आप स्पेसएक्स और पेपाल के थ्रू भी जानते होंगे, उन्होंने इसमें 1.5 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किया है, जो कि है 10,000 करोड़ रुपए। और उन्होंने ये भी कहा है कि वो cryptocurrency को as a mode of payment लेंगे। जैसे कि आप पेमेंट करते हैं ना थ्रू कार्ड, थ्रू कैश, तो उन्होंने Bitcoin को या फिर cryptocurrency को भी as a mode of payment लिया है। तो इसी के ज़रिए एनालिस्ट और इन्वेस्टर्स ने कहा है और कह रहे हैं कि ये एक कुआँ है जिसमें हम सबको डुबकी लगाना चाहिए, क्योंकि ये फ़ायदा ही फ़ायदा दिलाएगा। अब एक तरफ जहां दुनिया भर के इन्वेस्टर्स और बिजनेसमैन इस cryptocurrency का फ़ायदा उठा रहे हैं, एक तरफ दुनिया भर के बिजनेसमैन और इन्वेस्टर्स इस cryptocurrency की अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा रहे हैं, वहीं हमारे देश में ये अफवाहें फैल रही है कि दुनिया भर की cryptocurrency बैन होगी और India एक अपनी पर्सनल cryptocurrency का निजात करने वाला है या फिर उसको स्टार्ट करने वाला है। पर अगर आप इंडियन इन्वेस्टर्स की माने तो वो ये कहते हैं कि अगर जो हमने स्टेप उठाया और हमने दुनिया भर की cryptocurrency को बैन किया हमारे देश में, तो इन्वेस्टमेंट का बहुत बड़ा लॉस होगा और ये बहुत गलत स्टेप होगा हमारी इकोनॉमी के लिए। एक्सपर्ट्स की माने तो अगर cryptocurrency बैन होता है India में तो काफ़ी इन्वेस्टमेंट का लॉस होगा, क्योंकि काफ़ी क्रिप्टो स्टार्टअप्स है जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रेस किया है इसके रिगार्डिंग, इवन दो India में कोई श्योरिटी भी नहीं है इसके फ्यूचर को रिलेटेड। अब चीज़ देखिए ये है, अगर हमने इस क्रिप्टो पे बैन लगाया या कोई अच्छे रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं लगाए तो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक मार्केट होगा, काफ़ी ज़्यादा इलीगल एक्टिविटीज़ होगी और एक साफ़ सुथरे बिजनेस की जगह ये काला बाजारी में बदल जाएगा और एक बहुत अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हमारे देश के कंज्यूमर्स के लिए, रेजिडेंट्स के लिए बहुत गलत और इलीगल एक्टिविटी की तरह चेंज हो जाएगा।
तो इंस्टेड कि हमारी गवर्नमेंट इस पे बैन लगाए, हमें अपनी पुरानी आदतों से, पुरानी गलतियों से सीख के इसके बारे में और नॉलेज लेनी चाहिए और अच्छे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा के हमें क्रिप्टो पे इन्वेस्टमेंट करने के पूरे ऑप्शंस देने चाहिए, ताकि इन फ्यूचर हमारा देश भी दूसरे देश की तरह आगे बढ़ सके और हर बंदा अपने पैरों पे खुद खड़ा हो सके। आपको जैसे पता ही है, आरबीआई हमें हर चीज़ की इंफॉर्मेशन देती है, चाहे वो टीवी हो चाहे वो रेडियो हो। तो इन फ्यूचर अगर cryptocurrency की भी इंफॉर्मेशन मिलती रहे तो लोग इसके बारे में इन्फॉर्म्ड रहेंगे। हाँ, अगर इन्फॉर्म्ड रहे तो साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट करने में भी फ़ायदा होगा, क्योंकि अगर आपको किसी चीज़ की नॉलेज है तो आप उस चीज़ के बारे में जानते हैं, और अगर आप उस चीज़ के बारे में जानते हैं तो शायद आपके साथ इतना स्कैम नहीं हो सकता। ये बात तो है कि शायद उस टाइम भी स्कैम हो, बट अगर हमारी गवर्नमेंट अपने से इनिशिएटिव लेगी, अपने से एक स्टेप लेगी कि वो इसको आगे बढ़ाना चाहती है, तो ये बहुत अच्छी इनोवेशन, बहुत अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है हमारे देश के लिए अपने पैरों पे खड़े होने की और अपना इकोनॉमिक स्ट्रक्चर बढ़ाने की। हमने वैसे भी बात की है रिगार्डिंग cryptocurrency के बैन पे, तो काफ़ी इन्वेस्टर्स, पर्सनली मैं भी और कुछ रेगुलेटर्स का भी ये कहना है कि इंस्टेड हम क्रिप्टो पे बैन लगा के अपने जो इनोवेटर्स हैं, अपने क्रिप्टो स्टार्टअप्स हैं, उनको बंद करने से तो अच्छा है हम हम और हमारी गवर्नमेंट उनको इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस दे, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ दे, ताकि वो बढ़ पाएँ। क्योंकि हमारा पर्सनली इंडिया में बिजनेस बढ़ेगा तो लोगों की इनकम भी बढ़ेगी, लोगों की इनकम भी बढ़ेगी तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ेगी। तो गवर्नमेंट अगर पुरानी गलतियों से सीख के अगर ढंग से ये स्टेप उठाए तो ये एक बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद अप्रोच हो सकती है। जैसे कि मैंने आपको पूरी वीडियो में बताया कि हमारे देश में cryptocurrency को रिलेटेड अभी भी श्योरिटी नहीं है कि क्या होगा कि क्या नहीं होगा, क्योंकि अगर आपको याद हो आरबीआई ने 2018 में बैन लगा दिया था कि आप cryptocurrency इंडिया में ट्रेड नहीं कर सकते, जो कि है इलीगल। पर 2020 के मार्च में उसी cryptocurrency से बैन हटा दिया गया था और ट्रेडर्स उस पर ट्रेड कर पा रहे थे। अब यार फ्यूचर का तो पता नहीं, बट एक बिल निकलने वाला है इसी से रिलेटेड जो निकलेगा 2021 में, जिसका नाम है the cryptocurrency and regulations of digital currency bill 2021। तो ये बिल आने वाला है, तो इसका आप इंतज़ार कीजिए, उसमें सारी नॉलेज मिल जाएगी आपको कि बैन लगेगा, क्या होगा, इंडिया कोई अपने भी एंड से निकालेगा कि नहीं। तो वेट कीजिए, सारी इन्फॉर्मेशन आएगी। मेरे भी यहाँ पे फिंगर्स क्रॉस्ड है, आई होप कि हम सारे ट्रेडर्स, इन्वेस्टर्स, लेमैन्स इसमें इन्वेस्ट करके अपना फ्यूचर बना सके। तो इसी के साथ मैं कहना चाहूँगा, I hope you guys have a beautiful day, I hope that you have happy trading. Trade करते रहें, फ़ायदा कमाते रहें, पर मार्केट का देखो किसी को भी नहीं पता। इन्वेस्टमेंट करो अपने रिस्क पे, क्योंकि जैसे कि आपने सुना होगा, रिस्क है तो इश्क है। Good bye.